हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का सेकंड लेसन पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कांस्ययुगीन सभ्यता प्रथम के बारे में। इस लेसन को हमने टोटल चार पार्ट में डिवाइड किया है, जो आज का हमारा रहेगा ये हमारा थर्ड पार्ट रहने वाला है। इस लेसन में हमने फर्स्ट पार्ट के अंदर में प्राचीन मिस्र की सभ्यता के बारे में पढ़ा था। सेकंड पार्ट के अंदर में हमने मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में पढ़ा। आज का जो हमारा वीडियो है थर्ड पार्ट, जहाँ पे हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता के बारे में, और आने वाली वीडियोस के अंदर में हम चीन की सांग सभ्यता जो हमारा फोर्थ पार्ट रहेगा उसको हम, अगर अभी तक आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट की वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको MHI-101 के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इन वीडियोस को देख। चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं और डिटेल में आज का जो हमारा टॉपिक हड़प्पा सभ्यता उसको कवर करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। इसका मेन रीजन क्या था कि जो पूरी हड़प्पा सभ्यता का अगर आप विस्तार देखोगे, फैलाव देखोगे, वो सिंधु नदी के किनारे हुई, जिसके कारण से इसको सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहा जाता है। यह जो पूरी सभ्यता है कांस्ययुगीन सभ्यता के तौर पर जाना जाता है। कांस्ययुगीन सभ्यता क्या था? तो कांस्ययुगीन सभ्यता एक ऐसा टाइम पीरियड है जहां पे मनुष्य के द्वारा धातु का उपयोग करके औजार बनाया गया। औजार बनाने से उसके जीवन व्यापन करने के तरीके में परिवर्तन आया। अगर आप आरंभिक मानव को देखोगे तो वो पाषाण के औजार बनाया करता था। पाषाण का औजार क्या होता था? पत्थरों के औजार, ठीक है, पत्थरों से औजार बनाकर वो अपना जीवन व्यापन करता था, जिसमें शिकार और संग्रहण के थ्रू अपना जीवन व्यापन करता था। छोटे जानवरों का शिकार किया, संग्रहण किया, कंदमूल के फल इकट्ठा करके खा रहा है। धीरे धीरे क्या हुआ, औजारों के अंदर में परिवर्तन हुआ। जैसे जैसे औजारों में परिवर्तन हुआ, मनुष्य कृषि की ओर अग्रसर हुआ, कृषि करके अपना जीवन व्यापन करने लगा। तो जो कांस्ययुगीन सभ्यता था एक परिवर्तन का युग माना गया, जहां पे मनुष्य के द्वारा धातु का उपयोग करके फर्स्ट टाइम औजार बनाया गया, जिसका उपयोग करके मनुष्य जो था अपने जीवन व्यापन के अंदर में परिवर्तन कर पाया। जो हड़प्पा सभ्यता की अगर आप खोज की बात करो तो 1921 के अंदर में हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई। चलिए यहाँ पे वीडियो ऑफ द क्वेश्चन में पूछूंगा आप सभी स्टूडेंट, अगर आप जानते हैं तो आप जरूर बताएं कि 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई तो किसके द्वारा हड़प्पा सभ्यता की खोज की गई, ठीक है, किसने हड़प्पा सभ्यता की खोज किया था, आप कमेंट करके बता सकते हैं। ये जो पूरी सभ्यता अगर आप देखोगे तो सिंधु नदी, घंगर और हकरा नदी के किनारे बसी है, फली फूली है। जो पूरी नदी है, जो पूरी सभ्यता है, ये तीन ही नदियों के आसपास में मेनली देखने के लिए मिल जाती है। जो घंगर और हकरा नदी है वो सिंधु नदी के ही पार्ट है, उसी में से निकले हुए नदी है। अगर आप यहाँ पे मैप में भी देखोगे तो सिंधु नदी इस तरीके से बहते हुए आ रही है, और इसी के पार्ट के तौर पे यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे पार्ट के तौर पे घंगर और हकरा नदी आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ पे नदी का जो रोल है ना उसको समझना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। आपने इस लेसन के फर्स्ट पार्ट के अंदर में मिस्र की सभ्यता के बारे में पढ़ा था, जहां पे हमने नील नदी के बारे में बात किया था कि नील नदी का क्या रोल है। मिस्र की सभ्यता इतनी फली फूली, इसका मेन रीजन क्या था? नील नदी। क्योंकि नील नदी के अंदर में जब बाढ़ आता था तो बाढ़ के साथ में वो उपजाऊ मृदा लेकर आता था। उपजाऊ मृदा के कारण से क्या होता था, खेती करना आसान हो जाता था लोगों के लिए, मिस्र के लोगों के लिए, और एक वरदान के तौर पे वो बाढ़ को लेके चलते थे। और उनका जो विकास था, उनका जो विकास होने का मेन कारण क्या था, उनकी उत्पादन शक्ति, क्योंकि बाढ़ के कारण से जो कृषि करने की जो उत्पादन शक्ति थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था, ठीक है। तो नदी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल आपको प्ले कर दिखता है उस टाइम पे।
और उस टाइम पीरियड के अंदर में नहीं, अगर आप भारत के अंदर में बात करो या किसी विश्व के किसी भी जगह की बात करो, जितने भी बड़े बड़े शहर हुए, जितने भी सांस्कृतिक केंद्र हुए, वो किसी ना किसी नदी के किनारे ही आपको विकसित होते हुए देखने के लिए मिलेगा। चाहे आप आज के इलाहाबाद की बात करो, प्रयागराज की बात करो, बनारस की बात करो, दिल्ली की बात करो, सब किसी ना किसी नदी के किनारे आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसका प्रमुख रीजन क्या था कि जो नदी था ना, जल मार्ग के तौर पर नदी का उपयोग किया जाता, ठीक है। साथ ही साथ में भोजन के जो आधार था ना, वो भी नदी के ऊपर में निर्भरता आपको देखने के लिए मिल जाती है। मछली को पकड़कर भोजन के तौर पे भोजन के लिए उपयोग किया जाता था। पीने के पानी के लिए भी नदी का उपयोग किया जाता था और शिकार के लिए भी नदी का जो एकमात्र सहारा के तौर पे लिया जाता था, क्योंकि जानवर जो होते थे वो नदी के आसपास ही शिकार करने के लिए आते थे, जिसके कारण से पानी पीने के लिए आते थे, जिसका शिकार करके वो अपना जीवन व्यापन करते थे। तो जीवन व्यापन का एक आधार नदी को माना जाता था, जिसके कारण से आप देखोगे तो हड़प्पा सभ्यता जो पूरा है वो सिंधु नदी के किनारे पनपी, जिसके कारण से इसको सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहा जाता है। अगर हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख केंद्रों की अगर हम बात करें तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, धोलावीरा और राखीगढ़ी जैसे कुछ प्रमुख केंद्र हड़प्पा के अंदर को देखने के लिए मिल जाते हैं। हड़प्पा सभ्यता का उत्पत्ति जो है लगभग तैंतीस सौ ईसा वर्ष पूर्व हुआ। यह सभ्यता आज के पूर्वी, उत्तर पूर्वी अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उत्तर पश्चिमी भारत तक फैला हुआ है। अगर आप यहाँ पर मैप में भी देखोगे तो ये वाला जो रीजन है ये पाकिस्तान का आ गया, ऊपर का जो रीजन है ये अफगानिस्तान का आ गया, और इधर जो ये रीजन आप देखते हो ये भारत के अंदर में आ जाता है, जो उत्तर पश्चिम तक पूरा भारत के अंदर का ये पूरा क्षेत्र आपको देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे भी अगर आप ध्यान से देख के चलोगे तो ये यमुना रिवर है, यमुना रिवर तक इसका पूरा ना जो फैलाव आपको देखने के मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे आगे बात करें तो यहाँ पे देखोगे तो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे ना वो शहरी लोगों के तौर पे जाने जाते हैं। इसका मेन रीजन क्या था कि जो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार हुआ या जो बनावट था ना, एक शहर के तौर पे इसका निर्माण किया गया था। इसका जो स्ट्रक्चर देखोगे ना, जिस तरह से लोगों के घर बनाए गए थे, लोगों का जो घर का इमारत था, जिस तरह से बनाने का स्ट्रक्चर था, जो जिस तरह से बनाया गया था, तो वहाँ की जो व्यवस्था थी वो एक शहर के तौर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, नगर के तौर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। आप गाँव के अंदर में आज वो जैसे इक्कीसवीं सदी चल रही है, ठीक है, आज के समय में आप गांव में भी जाओगे ना, बिहार, झारखंड, उड़ीसा के अंदर में जाओगे, मध्य प्रदेश में जाओगे, तो भी आपको इस हड़प्पा सभ्यता से सिमिलर आपको सुविधाएं देखने के लिए नहीं मिलेंगी, जिस तरह की सुविधाएं उस टाइम पर आपको हड़प्पा सभ्यता के अंदर में मिल जाती थी। लोगों ने सफाई के लिए जल निका जल निकासी व्यवस्था अपना रखी थी। जल निकासी व्यवस्था क्या होती थी कि अगर घर का जो पानी है ना, वेस्ट पानी, वो किस तरीके से हौद में जाकर मिलेगा, नाली के सहारे हौद में मिलाया जाता था, हौद का निर्माण किया जाता था। एक हौद भरने के बाद में दोबारा दूसरा हौद खोदा जाता था। हौद क्या होता था, मतलब जमीन के अंदर में एक गड्ढा खोद देना, जिसके अंदर में जो घर का वेस्ट पानी है वो जाकर स्टोर होता था, इकट्ठा होता था। जब वो गड्ढा भर जाता था तो उस गड्ढे का जो नाली का रास्ता होता था डाइवर्ट करके दूसरे गड्ढे की ओर मोड़।
जिससे जो जल है ना उसका किस तरह से निकासी किया जाए इसकी व्यवस्था अपनाई गई। घरों का जो निर्माण किया गया था वो ईंटों के द्वारा किया गया था। घर का जो नींव डाली जाती थी वो कच्ची ईंटों का इस्तेमाल करके डाला जाता था, बाद में पक्की ईंटों से निर्माण करके घर बनाया जाता था। अगर आज भी आप भारत के भ्रमण पे निकलोगे ना, उड़ीसा जाओगे, झारखंड जाओगे, ठीक है, बिहार के अंदर में जाओगे, मध्य प्रदेश में जाओगे और भी कई जगह पे जाओगे तो आपको ना आज भी ईंटों के घर देखने के लिए नहीं मिलेंगे। बहुत सारे ऐसे घर हैं जो मिट्टी से बनाए हुए हैं या घास फूस के बनाए गए घर हैं, ठीक है, ईंटों के घर नहीं है। पर हड़प्पा सभ्यता जो तैंतीस सौ ईसा पूर्व के अंदर में पूरा देखने के लिए मिलता है, उसका जो साक्ष्य मिलता है, उस समय ईंटों के द्वारा घर बनाए गए। तो सोचने वाली बात है कि किस तरह का स्ट्रक्चर रहा होगा, किस तरह के लोग रहे होंगे, किस तरह से वो पूरी व्यवस्था चलती होगी, ये बहुत बड़ा एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है। मोहनजोदड़ो शहर के अंदर में आपको पुरातत्वविदों के द्वारा बाथ टैंक, जिसको हम स्नानागार के तौर पे जानते हैं, उसका स्वरूप देखने के लिए मिलता है। बाथ टैंक क्या होता है, एक तरह से बड़ा स्विमिंग पूल हम बोल सकते हैं। स्विमिंग पूल बनाया गया था हड़प्पा सभ्यता के अंदर में। अब सोचने वाली बात है कि हड़प्पा सभ्यता के अंदर में स्विमिंग पूल था, जो बड़े बड़े राजा महाराजा हुए ना, उसके बाद तैंतीस सौ ईसा पूर्व के बाद वो उनके घरों में भी स्विमिंग पूल देखने के लिए नहीं मिलते, पर हड़प्पा सभ्यता के अंदर में स्विमिंग पूल का निर्माण करवाया गया था, विशाल के तौर पर जाना जाता है। स्नानागार में एंटर करने के लिए सीढ़ियों का निर्माण किया गया था। स्नानागार का जो वेस्ट पानी होता था, जैसे मान लो जो भी नहा धोकर बाहर निकला तो जो उसके बॉडी का पानी गिरा है, जो भी आसपास के अंदर में नालियों को निर्माण किया गया, जो बाहर हौद से मिलता था, जो जाकर जल निकासी प्रणाली का एक बड़ा एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाता है कि किस तरह से गंदे पानी का या वेस्ट पानी का दुरुपयोग या जो भी चीज़ें हैं वो किया जाता था। और ऐसा नहीं होता था कि हर बार ना हौद खोद कर डाल दिया जाता था, जैसे नाली होती तो उसको कनेक्ट करने के लिए बाहर खेतों को भी जोड़ा जाता था, जिससे वो जो पानी है वो खेतों में जा सके या दूसरी जगह जा सके, जहाँ से वो जो जल निकासी की जो पूरी व्यवस्था है वो देखने के लिए आपको मिल जाती है। हड़प्पा सभ्यता को तीन कालखंडों के अंदर में बांटा जाता है। अगर आप तीन कालखंड देखोगे कौन कौन से हैं, तो प्रारंभिक हड़प्पा सांस्कृतिक सांस्कृतिक अथवा प्राग हड़प्पा सांस्कृतिक के तौर पे हम उसको कहते हैं, जिसका टाइम पीरियड अगर आप देखोगे तो बत्तीस सौ ईसा पूर्व से लेकर छब्बीस सौ ईसा पूर्व का रहता है। दूसरा आपका रहता है परिपक्व हड़प्पा सभ्यता, जिसके अंदर में छब्बीस सौ ईसा पूर्व से लेकर उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक का टाइम पीरियड रहता है। और तीसरा आपका रहता है परिवर्तित हड़प्पा संस्कृति के तौर पे जिसको हम जानते हैं, जिसके अंदर में उन्नीस सौ ईसा पूर्व से लेकर तेरह सौ ईसा पूर्व का टाइम पीरियड आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर नॉर्मली क्वेश्चन पूछकर आता पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का टाइम पीरियड क्या है, तो यहाँ पे आप बता सकते हो बत्तीस सौ या तैंतीस सौ से लेकर तेरह सौ के बीच का जो पूरा टाइम पीरियड है, जिसको हम हड़प्पा सभ्यता के तौर पे जानते हैं कि इस टाइम पीरियड के अंदर में हड़प्पा सभ्यता का विकास हुआ। ठीक है, अब किस किस तरीके से विकास हुआ, क्या चीज़ें हुआ, वो तो आप अभी पढ़ ही रहे हो। ये जो टॉपिक है ना हड़प्पा सभ्यता का, आपने ट्वेल्थ के अंदर में पढ़ा, इलेवंथ के अंदर में भी पढ़ा है, बीए के अंदर में भी पढ़ने के लिए मिला और अब एमए के अंदर में भी कई बार आपने पढ़ा है अलग अलग बुक्स के में अलग अलग टॉपिक्स के साथ में। तो यहाँ पे हम इसको डिस्कस करने वाले हैं। एम एच आई टेन के अंदर में आपने पढ़ा होगा नगरीकरण के बारे में कि हड़प्पा सभ्यता के अंदर में नगरीकरण का विकास किस प्रकार से हुआ। यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं धातु के संदर्भ में कि किस तरह से क्या बनावट थी, किस तरह का लोगों का जीवन यापन का तरीका था, कांस्य युग के अंदर में हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे उसके अंदर में क्या परिवर्तन आया, उसके संदर्भ में हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। हड़प्पा सभ्यता जो है ना कांस्य युग की जुड़ी हुई सभ्यता के तौर पे जाना जाता है कि जो इसका कनेक्शन है ना वो किसी ना किसी तरह कांस्य युग से जुड़ा हुआ था, क्योंकि जो यहाँ से लोगों के जो साक्ष्य मिले, जो प्रमाण मिले, जीवन व्यापन करने के तरीके मिले, उससे हमें ये समझ में आया कि यहाँ पे जो लोग थे वो धातु का उपयोग करके औजार बनाना सीख चुके थे, जिसके कारण से सारा परिवर्तन मिलता है। कांस्य युग का अगर आप टाइम पीरियड देखोगे ना तो, तो तैंतीस सौ ईसा पूर्व से लेकर बारह सौ ईसा पूर्व तक का रहा। इस टाइम पीरियड के अंदर में कांस्य युग पूरा माना जाता है, जहाँ पे धातु का उपयोग करके मनुष्य ने औजार बनाना सीखा। हड़प्पा सभ्यता जो आप देखोगे तो 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1500 आसपास का ईसा पूर्व का आसपास का जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड के अंदर में हड़प्पा सभ्यता का विकास आपको देखने के लिए मिल जाता है। हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता या सिंध सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। इस हड़प्पा सभ्यता के कई सारे और भी नाम हैं, तो आपको माइंड में जो भी नाम है ना उसको भी लेके चलना है। इलेवन ट्वेल्थ के अंदर में आपने पढ़ा होगा, बीए के अंदर में भी पढ़ा होगा। जैसे हड़प्पा सभ्यता को हम मोहनजोदड़ो की सभ्यता भी बोलते हैं, हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं, मृत घाटी के टीला के टीला के तौर पे भी जानते हैं। तो और भी कई सारे नाम है, तो आपको नाम भी याद करके चलना है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन अलग नामों से पूछा जाता है, फिर कंफ्यूजन होता है। अगर क्वेश्चन बनकर आ जाए कि मृत टीला की जो कांस्ययुगीन सभ्यता के अंदर में क्या रोल रहा वो बताइए। अब मृत टीला आपको समझ में ना आए तो फिर आप तो छोड़ के ही आओगे ना। अगर वही पूछा जाए हड़प्पा सभ्यता तो आपको पता है मृत टीला पूछा गया था। तो जो अलग अलग नाम है उसको भी आपको कैरी आउट करके चलना है कि क्या चीज़ किस तरह से है, लिख के चलिए, नोट्स बनाकर चलिए, जिससे आपको दिक्कत ना हो। यह जो सभ्यता है दक्षिण एशिया के उत्तर पश्चिम क्षेत्र के अंदर में फैली हुई थी। यह सभ्यता सिंधु घग्गर नदियों के आसपास में फैली फूली। हड़प्पा सभ्यता के जो प्रमुख केंद्र हैं जिसके बारे में हमने पहले ही बात किया, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, धोलावीरा, राखीगढ़ और हड़प्पा जो माने जाते हैं इसके प्रमुख के तौर पे। हड़प्पा सभ्यता की जो विशेषता अगर आप देखोगे तो मेसोपोटामिया और मिस्र की सभ्यताओं से मिलते जुलते आपको देखने के लिए मिलेंगे। जैसे हमने मिस्र के बारे में एग्जाम्पल में बात किया था कि मिस्र के अंदर में क्या होता था कि बाढ़ आती थी नील नदी के अंदर में, जिसके कारण से क्या होता था आसपास का क्षेत्र बहुत ज़्यादा उपजाऊ हो जाता था, जिसके कारण से लोग वहाँ पे खेती कर पाते थे और उत्पादन बड़ी मात्रा में कर पाते थे और उनका वो आधार बना उनके विकास का। ठीक है, मेसोपोटामिया के अंदर में दजला और फरात नदी, जिसके कारण से वो जो दजला और फरात नदी के किनारे रहने वाले जो लोग थे वो अपना विकास कर पाए। किस तरीके से उनके लिए वो एक इंपॉर्टेंट नदी के तौर पे देखा गया, उनके जीवन जीवन यापन के आधार के तौर पे देखा गया। सेम चीज़ आपको सिंधु नदी के आसपास में भी देखने के लिए मिल जाता है। तो काफ़ी हद तक जो सिमिलरिटीज है, विशेषता देखोगे आप मेसोपोटामिया की, हड़प्पा की, मिस्र की, तो आपको मिलते जुलते यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे कि मेसोपोटामिया और मिस्र के जो अनाज के उपा, उप, उपजाऊ थे, ठीक है, किस तरह से वो अनाज को उपजाए जाते थे, वो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में भी सिमिलर ही आपको देखने के लिए मिल जाता है कि किस तरह से अनाज का उत्पादन किया जाता था। मेसोपोटामिया की तरह यहाँ पर भी पशुपालन पर जोर दिया जाता था, लोग पशुओं को पालते थे, ठीक है, इसके भी आपको प्रमाण आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर कपास उगाया जाता था जिसके लोग कपड़े बनाए जाते होंगे, ठीक है, लोगों के द्वारा कपड़े बनाए जाते होंगे कपास के। इस सभ्यता में पानी की उपलब्धता पर ध्यान देने के लिए लोगों ने खास विशेषता कही जा सकती है। अगर आप देखोगे ना हड़प्पा सभ्यता के अंदर में आज के समय में भी, जैसे आप देख के हड़प्पा सभ्यता कभी देखने जाओ, आप कभी राजस्थान जाओ, आप गुजरात जाओ कभी, लोथल लोथल में जाकर देखो हड़प्पा सभ्यता का स्ट्रक्चर किस प्रकार का था, तो आपको ये समझ में आएगा ना कि पूरा हड़प्पा सभ्यता कहीं ना कहीं पानी के इर्द गिर्द घूमता हुआ देखने के लिए मिल जाएगा आपको। हड़प्पा सभ्यता पानी के इर्द गिर्द कैसे, कि जल निकासी प्रणाली, किस तरह से पानी बाहर निकलेगी, स्नानागार, स्नान करने के लिए जगह किस प्रकार से बनाए गए, कुओं का निर्माण किस प्रकार से किया गया। जैसे आप ये देखोगे ना इमेज, ये कुआं है एक प्रकार से, कुओं के अंदर में जहाँ जीना के द्वारा, सीढ़ी के द्वारा नीचे उतरने का रास्ता दिया गया है कि किस तरह सीढ़ी से नीचे उतर सकते हैं, यहाँ से पानी लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो किस तरह से कुओं का निर्माण किया गया, कुओं के निर्माण के लिए किस तरह से सीढ़ियाँ बनाई गई, ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाती है और आज भी उपलब्ध है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता के अंदर में पानी की वैल्यू बहुत ज़्यादा मानी गई, ये आप कह सकते हो। जल संरक्षण इन सब चीज़ों पर भी जोर दिया गया होगा और प्राकृतिक जो संसाधन थे उसका उपयोग किस तरह से किया जा सके ये भी लोगों को समझ में आ चुका होगा। मोहनजोदड़ो के घरेलू उपयोग के लिए देखोगे तो सात सौ कुएं आपको दिखेंगे, हर घर के अंदर में कुओं का निर्माण किया गया और ऑलमोस्ट सात सौ कुओं के साक्ष्य प्रमाण यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। प्राकृतिक झरनों का भी यहाँ पे कई सारे प्रमाण आपको देखने के लिए मिलेंगे कि प्राकृतिक तौर पे जो झरने थे उसको किस तरह से उपयोग किया जाता था। यहाँ पे हम बात करें अल्लादीनो जो एक हड़प्पाई बस्ती थी, ये आज के पाकिस्तान के अंदर में पड़ता है। अल्लादीनो जो एक हड़प्पाई बस्ती के तौर पर जाना जाता है। यहाँ पे पत्थर के कुएं द्वारा सिंचाई होने के प्रमाण में, जो खेतों के अंदर में सिंचाई की जाती थी वो पत्थर के कुओं से सिंचाई की जाती थी। जैसे ये कुआं है ना, तो यहाँ से उतर के आदमी ने क्या किया, पानी निकाला, पानी निकाल कर यहाँ से खेतों के अंदर में डाला, जिससे सिंचाई की जाती थी। तो इस तरह से सिंचाई का भी प्रमाण आपको देखने के लिए मिल जाता है हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, जो कुओं की मदद से किया जाता था। अल्लादीनो अगर देखोगे तो हड़प्पा काल का एक छोटा सा गाँव है जो कराची से करीब 40 किलोमीटर दूर आपको पूर्व के अंदर में स्थित देखने के लिए मिल जाएगा, आज के जो पाकिस्तान के अंदर में पड़ता है। मिस्र और मेसोपोटामिया की तरह यहाँ भी अच्छी लकड़ी, पत्थर और धातुएं उपलब्ध थी, ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि आप देखोगे पंजाब के अंदर में शीशम की लकड़ी मिलती थी, टीक जो लकड़ी होती थी, टीक लकड़ी आपको गुजरात के अंदर में देखने के लिए मिल जाती थी और यहाँ से इनके देखने के लिए मिलती थी कि ये लकड़ी यहाँ से मंगाई जाती होगी। अब देखो एक क्वेश्चन यहाँ पे ये भी आएगा कि हमें पता कैसे चला कि पंजाब से ही शीशम की लकड़ी आती थी, क्या पता बिहार से ले जाते होंगे। देखो सबसे मेन चीज़ क्या होता है ना कि ऐसा नहीं कि बिहार आके लेकर गए, आपका जो फैलाव है वो किस तरीके से कितना दूर में फैलाव है, जितना दूर में फैलाव है आप उतने के आसपास में गए हुए, उससे ज़्यादा नहीं गए हुए, पहली चीज़ तो ये। और जो चीज़ जिस जगह पाई गई, मान लो कोई चीज़ है, ए नाम की कोई चीज़ है जो इसी क्षेत्र में पाई गई, यहाँ पे पाई गई, ठीक है। अब आपने इसको ढूंढना शुरू किया कि किधर है, किधर है, किधर है, किधर है, और यहाँ पे आके आपको पता चला अच्छा ए वाली सिमिलर चीज़ ना बहुत बड़ी मात्रा में इधर भी है। तो हम एक अंदाज़ा लेके चलेंगे कि जो यहाँ से ना, यहाँ से ए वाली चीज़ को यहाँ पे ट्रांसपोर्ट किया गया होगा और उसके कारण से इस जगह पे इसकी उपलब्धता है, ठीक है। अगर ट्रांसपोर्ट नहीं किया जाता तो नहीं उपलब्धता होती। तो इस तरीके से हम इस चीज़ों का अंदाज़ा लगाते हैं कि पंजाब के अंदर में शीशम की लकड़ी थी तो पंजाब के अंदर में बड़ी मात्रा में थी, उसके आसपास में यहाँ पे जहाँ पे मिला हड़प्पा के अंदर में वहाँ पे नहीं थी, तो पंजाब से ही ज़रूर लेकर आया गया होगा शीशम की लकड़ी। टीक की जो लकड़ी होती है वो गुजरात से मंगाई होगी क्योंकि गुजरात में ही वो बड़ी मात्रा में उपलब्ध थी।
और बाकी क्षेत्रों के अंदर में उपलब्ध नहीं थी, ठीक है, तो उसके कारण से हम इसकी तरह से अंदाजा उसका लगा पाते हैं, ठीक है। तो रोपड़ से शिवलिंग की जो पहाड़ियों की ओर जाना आसान, मोहनजोदड़ो ने अपने उपयोग के लिए, मोहनजोदड़ो में अपने उपयोग के लिए लकड़ियां वहीं से मंगाई जाती, ठीक है। यहाँ पे जो देखोगे ना, जो रोपड़ और से शिवलिंग की पहाड़ियाँ थी वो समतल भूमियों से बनती हुई थी। वहाँ पे आसपास का जो क्षेत्र था लकड़ियों को मंगाने के लिए, आसपास की जो वो चीज़ें थी उसका उपयोग करने के लिए यहाँ पे खास तौर पे उसको जाना जाता है। दक्षिण राजस्थान से तांबा आता था। कोड़ियाँ जो थी, कोड़ियाँ आपने देखा होगा, फूटी कोड़ी, दमड़ी, ठीक है, फूटी कोड़ी आपने देखा होगा कई बार, जो कोड़ी होता है शंख के छोटा छोटा ऐसा कोड़ी, तो उसका जो उपयोग होता था ना, कहाँ से लाया जाता था, तो सौराष्ट्र से उसको लाया जाता था, क्योंकि सौराष्ट्र के अंदर में बड़ी मात्रा के अंदर में इसकी उपलब्धता आपको देखने के लिए मिल जाएगी समुद्र के आसपास, ठीक है। आगे हम देखें तो इस सभ्यता के जो एक स्थल है रोहरी, रोहरी से स्टिफ मिलता है, जिसका उपयोग पूरी हड़प्पाई क्षेत्र के अंदर में घरेलू उपकरण बनाने के लिए किया जाता था। एक प्रकार का ना स्टिफ जो होता है ना वो पत्थर के तौर पर होता है, जिसका उपयोग घर बनाने के लिए, घरेलू घर के अंदर में उपकरण बनाने के लिए, अलग अलग औजार बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता था। इस सभ्यता के अन्य विशेषताओं को अगर आप देखोगे तो तकनीकी क्रमश आपको विकास का लक्षण आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तकनीकी तौर पे भी यहाँ पे ना लोग जो थे सक्षम थे, ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। शहरी काल के जो बाह्य संपर्क थे उसकी पद्धति के अंदर में परिवर्तन हुआ, धीरे धीरे जो बाहरी संपर्क बनता है उसके कारण से वहाँ पे जो पद्धति थी, लोगों के जीवन यापन करने का तरीका था, उसके अंदर में परिवर्तन को देखने के लिए मिल जाता है। इसका भी प्रमाण मिलता है कि समुद्री व्यापार किया गया होगा। पक्की ईंटों का उपयोग करके जेवरात, ठीक है, हाथी के दांत, नक्काशी और चांदी के बर्तन आदि का उपयोग करके यहाँ पे सभ्यता के अंदर में विकास आपको देखने के लिए मिल जाता है। घर बनाने के लिए पक्की ईंटों का उपयोग किया जाता था, जेवरात बनाए जाते थे, हाथी के दांतों पर नक्काशी की जाती थी, चांदी के बर्तनों का उपयोग किया जाता था। इस तरह से आपको इन सभ्यता के अंदर में किस तरह से लोग क्या उपयोग करते थे उसके बारे में आपको समझ में आ जाता है। लेखन कला के विचार की अगर आप बात करो तो इस सभ्यता के अंदर में लेखन कला के ऊपर में भी कई सारी चीजें आपको देखने के लिए मिलेंगी, किस तरह से लेखन कला का विकास विकास हुआ, किस तरह से लोग चित्रकारी करते थे, ये सारे आपको प्रमाण देखने के लिए मिल जाते हैं। इन सब टॉपिक के बारे में तो ऑलरेडी आपने पढ़ रखा है कि किस तरह से नगरीकरण थी, किस तरह से गलियों का निर्माण किया गया, नगर किस तरह से विभाजित थे, ये सारा कुछ आपको पता होगा पहले से, तो उसके बारे में हमें बात करने की जरूरत है नहीं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये इमेज है स्नानागार के। स्नानागार के अंदर में क्या होता था, एक तरह से मान लो स्विमिंग पूल है, इस साइड से आपका उतरने का रास्ता है, यहाँ से आप उतर सकते हो। सेम तरीका इधर से आपको उतरने का है, यहाँ से आप उतर सकते हो, और ये पूरा पानी से भर सकता था। इसके जो आसपास का क्षेत्र होता था, एक तरह से नालियों का निर्माण किया जाता था इन क्षेत्रों के अंदर में। इसका मेन यूज क्या होता था कि जैसे आप देखोगे ना तो यहाँ पे कनेक्टेड है, अगर मान लो व्यक्ति नहाकर यहाँ पर खड़ा हुआ तो जो बॉडी से पानी गिरा ना तो ये नालियों के सहारे क्या होता था, बाहर निकल जाता था और बाहर जो हौद बनाए जाते तो उसके अंदर में जाकर मिल जाता था, ठीक है। तो किस तरीके से ये पूरा चीज़ें की गई थी, किस तरह से पूरी व्यवस्था थी, ये आपको समझ में आ जाती है।
हड़प्पा सभ्यता की कुछ खास बातों पर हम देखें तो ये सभ्यता कांस्य युग ताम्र पाषाण काल के तौर अंतर्गत आती है। जो ये पूरा सभ्यता है ना, जब ताम्र पाषाण काल की शुरुआत हुई, जब कांस्य युग की सभ्यता की शुरुआत हुई, तो उस टाइम के आसपास में जो मनुष्य किस तरह से परिवर्तित हो रहा था, किस तरह से औजार बनाना सीख रहा था, उस टाइम पीरियड के अंदर में ही हड़प्पा सभ्यता का विकास हमें देखने के लिए मिल जाता है। इस सभ्यता के अंदर में किसानों और व्यापारियों का प्रभुत्व आपको देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, किसानों द्वारा किस तरह से खेती की जाती थी ये आपको समझ में आएगा, बाकी चीजें आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। इस सभ्यता के अंदर में कांसा बनाने के लिए तांबे और टीन की क्रमश नौ अनुपात एक का मिलाया जाता था, जिससे कांसा बनाया जाता। ठीक है, कांसा बनाने के लिए तांबे और टीन का मिश्रण से कांसा बनाया जाता है। तो किस तरीके से कितनी मात्रा में मिलाकर यहाँ पे कांसा का निर्माण किया जाता है, कांसे से अलग अलग धातु का निर्माण किया जाता था, इसका यहाँ पे उपयोग आपको करते हुए देखने के लिए मिल जाता है। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो लोहे का प्रयोग से परिचित नहीं थे। ठीक है, अभी तक ये लोग जो थे इस टाइम पीरियड के अंदर में लोहे का उपयोग नहीं जानते थे। हड़प्पा सभ्यता के अंदर में नगर नियोजन की जो विशेषता है वो प्रमुख मानी जाती है कि किस तरह से नगरों का नियोजन किया गया, किस तरह से नगरों की प्लानिंग की गई, और पूरी सभ्यता आपको प्लानिंग के ऊपर में देखने के लिए मिलेगा। आज के समय में जो घर बनाया जाता है कई बार बिना प्लानिंग के बना देते हैं। जिस घर में मैं रहता हूँ कोई प्लानिंग नहीं थी, बस जैसे जैसे पैसा आता गया लगाते गए, जिधर मर्जी से मिस्त्री ने जोड़ दिया घर बन गया, हमने बिना प्लानिंग के घर बना लिया। ठीक है, पर हड़प्पा सभ्यता का अगर आप घर देखोगे, उनके निकासी की व्यवस्था देखोगे, उनके गलियों का निर्माण देखोगे, नालियों का निर्माण देखोगे, तो आपको लगेगा पूरा प्लानिंग के साथ में, प्रॉपर मैपिंग के साथ में बनाया गया। ठीक है, घर का किस तरह से समकोण एक दूसरे पर नालियाँ काटती हैं, गलियों का निर्माण समकोण पे कैसे किया गया, ये देखोगे तो आप अचंभित हो जाओगे। आज हम इक्कीसवीं शताब्दी में रहते हैं, मैं दिल्ली बुराड़ी में रहता हूँ। ठीक है, आसपास के क्षेत्र अगर मैं देखता हूँ तो जितने भी प्रॉपर्टी डीलर थे ना सारे अनपढ़ थे। गली यहाँ से मान लो 25 फुट की गली है, आगे जाकर ना ये गली अपने आप ही ना ट्रायंगल शेप में आ जाएगा और यहाँ पे जाकर ना सिर्फ चार फुट या पाँच फुट का रास्ता बचेगा। अब यहाँ से मान लो कोई बंदा है जो एक कार लेकर घुसा है बहुत खुशी के साथ में कि मैं तो इस गली से निकल जाऊंगा बाहर, आगे जाने के बाद ना वो पैदल जाने की हालत में भी नहीं रहेगा। ठीक है, इस तरह की गलियों का स्ट्रक्चर, जबकि लोग आज इक्कीसवीं शताब्दी में जी रहे हैं फिर भी वो अनपढ़ गंवार थे, किस तरह से गलियों को उन्होंने काटा। पर आप हड़प्पा सभ्यता के अगर आप देखोगे गलियों को तो यहाँ पे हर गली एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, 90 डिग्री के एंगल पे एक दूसरे को विभाजित करती। ग्रिड पद्धति के अंदर में गलियों का निर्माण। ग्रिड पद्धति क्या होता है कि इस तरीके से भैया हर एक गली ना 90 डिग्री के एंगल पे ही कटेगी, इस तरीके से प्रॉपर आविष्कार किया गया, बनाया गया उस टाइम। तो सोचने बड़ी बा, बात है कि कितने हो रहे होंगे। घरों को निर्माण करने से पहले नीचे पूरा चबूतरा समतल करके चबूतरा बनाया जाता, ठीक है, उसके अंदर में कच्ची ईंटों का उपयोग किया जाता, घर को ऊपर को मिट्टी पक्की ईंटों का उपयोग करके बनाया गया। साथ में घर बनाने के साथ साथ में नालियों का निर्माण किया। हमारा घर बना, घर बनने के पंद्रह सोलह साल बाद जाके नाली आई गली में, रोड बना तब जाके नाली आई, अदरवाइज बिना नाली के ही जी रहे थे, ठीक है, अलग अलग तरीके से जी रहे थे। तो वो चीज़ें आपको यहाँ पे बताने के जो क्या मतलब क्या परिवर्तन है, आज हम इतना विकसित हो चुके हैं पर फिर भी आपको भारत के अंदर में वो चीज़ें देखने के लिए नहीं मिलेंगी जो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में भारत के अंदर में आपको मिल जाती है।
हड़प्पा सभ्यता के अंदर में तीन चार कमरों के मकान, हड़प्पा सभ्यता के जो दरवाजे होते थे मुख्य सड़क पर नहीं मिलते थे, ठीक है। मेन जो सड़क होती थी ना, सारी गलियां मेन सड़क से जुड़ती थी। जैसे ये जितनी भी गली आ रही है ना, ये सारी मेन सड़क से जाके जुड़ेगी, पर कोई भी घर का ना दरवाजा ऐसा नहीं होता था कि मेन पे खोल दे, एल टाइप का घर लिया इधर जाके खोलूंगा, इधर से मेन आएगा इधर दुकान खोलूंगा, ऐसा करके कोई स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। हड़प्पा सभ्यता के अंदर में जल निकास प्रणाली सबसे प्रमुख तौर पर जानी जाती है। हड़प्पा सभ्यता के अंदर में रसोई, स्नानागार और सीढ़ियाँ आदि आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अलग से ही आपको पता चलेगा ये रसोई घर था, ये स्नानागार था। जैसे घर जो भी निर्माण किए जाते थे ना, MHI 10 के अंदर मैंने आपको पढ़ा रखा है, जैसे रूमों का जो निर्माण किया जाता था ना, उसके अंदर में दो दरवाजे दिए जाते थे, एक से दो, एक साइड से निकल जाओ एक से घुस जाओ, ऐसे करके दो दरवाजे होते थे। और इससे पता चलता था कि ये रूम वूम होगा, यहाँ पे रहने वाला होगा, घर होगा। अगर किसी भी कमरे का जो एक ही दरवाजा है, सिंगल दरवाजा है, एक वेंटिलेशन दे रखा है, ठीक है, तो इसे समझ में आता था ये स्नानागार या बाथरूम वाथरूम के तौर पे इसका उपयोग किया जाता होगा, शौचालय के तौर पे इसका उपयोग किया जाता होगा, जो एक ही दरवाजा रहता था, ठीक है। इस तरीके से चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो अगर आप MHI 10 को पढ़ोगे ना तो आपको नगरीकरण के बारे में समझ में आएगा कि हड़प्पा सभ्यता की नगरीकरण क्यों इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि MHI 10 के अंदर में आप भारत के नगरीकरण व्यवस्था के बारे में पढ़ते हो, ठीक है। तो उस बुक को अगर आपके पास है तो ज़रूर पढ़िएगा, आपको सेकेंड ईयर में मिलेगा MHI 10, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। हड़प्पा सभ्यता का जो मकान होते थे ना, हर घरों के अंदर में कुओं का निर्माण किया जाता था। दोस्तों यहाँ पे वीडियो एंड करेंगे। आज का ये जो चैप्टर है हमारा पार्ट 3 लेसन सेकेंड का खत्म हो चुका है। अगर आपको कहीं पे भी डाउट है, समझ में ना आया, तो आप हमें करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो का जो आपको पूरा जो पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो आप डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जाके पढ़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर में गूगल ब्लॉगर का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से डायरेक्टली ली जाइए और जाकर वहाँ से और भी लेसन्स की ऑलरेडी पीडीएफ डली हुई है, तो वहाँ से आप स्टडी कर सकते हैं। और आप सभी व्यूवर्स से एक रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, The E Nub को आगे बढ़ाना चाहते हैं, The E Nub पे इसी तरह से और भी वीडियो का लाभ उठाना चाहते हैं, तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं इन नंबरों पे पे करके या फिर क्यूआर कोड को आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे जो भी आप अमाउंट पे करेंगे हम उसको यूज़ कर सकेंगे अपनी वीडियोस को और इम्प्रूव करने के लिए और तकनीकी तौर पे अपने आप को और सक्षम बनाने के लिए, जिससे हम टाइम टू टाइम वीडियोस लेकर आ सकें। यहाँ पे वीडियो एंड करूँगा और आप सभी व्यूवर्स से एक रिक्वेस्ट रहेगा लास्ट कि हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर, एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेट और हम और अच्छे से मेहनत करके हम वीडियोस बना पाते हैं। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। बाय बाय, टेक केयर।